की कोशिश की वो तो भाई सहाब सबसे बड़े देश फ्रेमी लोग है पर जिसने आते ही सेना को बुलेट प्रूफ जैकेट दिलाए वन रैंक वन पैंशन दिलाई रैफेल विमानों का सस्ते से सस्ता सौदा जल से जल निप्टा आया वो विचारा आज सफाई देता फिर रह क्योंकि चौकीदार तो चोर है वारे मेरे नामदार वाह क्या कमाल की दोगलापनती है जिसका जीजा किसानों की जमीन हडब गया वो तो पवित्रता की गंगा है गंगा और चोर कौन है जिसने किसानों को डेड़ गुना समर्तन मुल्य दिया जिसने किसानों को क्रेडिट पिदा उनके खाते में देना शुरू किया वारे मेरे नाम दवर वा और एक बात बताओ जिसकी माँ बिना बिजनस के विश्व की चौथी सबसे धनिक महिला मानी जाती है इंग्लेंड की रानी से भी जादा रिच मानी जाती है जो खुद माँ बेटे हजारो करोड के नेशनल हैरल घोटाले में जमानत पर बाहर घूम रहे है कूल मिलाकर जो खुद चौर जिसकी माँ चौर जिसका बाप चौर जिसका जीजा चौर जिसका पूरा खांदान चौर वो चौर आज शौर मचा रहे है कि देश के लाखों चौरों को पकड़ने वाला चौकिदर चौर है बताती हूं जो इमानदार नेता अब तक हम नायक जैसी फिल्मों में देखा करते थे वो अब असल में आ गया है इसलिए तो इन सभी नामदारों की लंका में आग लगी पड़ी है अरे नहीं नहीं भया तालिया मत बजाओ तालिया मत बजाओ हम में से एक एक जानता है कि ये बाप दादा के जमाने से चोर है पर फिर भी ये आए दिन हमारे सामने उल्टा शोर मचाते हैं देखिए सौ बात की एक बात चौकीदार तो जागा हुआ है पर अब जरुरत है हमें जागने की और इन चोरों की नीन धराम करने की अगर आपको लगता है कि काजल हिंदुस्तानी की बात में दम है तो पहुचा दीजिए ये वीडियो घर घर तक ताकि हर घर से आवाज आए भारत मता की जै भारत मता की जै